प्राचीन समय में ही प्राकृतिक चिकसा परनाली में मिट्टी का प्रयोग कई तरह के रोगों को ठीक करने के लिए होता आया है आज भी इस परणाली को मड़ थेरपी के नाम से जाना जाता है इस थेरपी के दवरा शरीरिक समस्याओं तो दूर होती है है साथ ही शरीर भी तरोत ताजा हो जाता है और श्रीम में नवीन गड़ा खोद कर निकालनी चाहिए क्योंकि उस मिटी में हानी कारक तत्व कम मात्रा में होते हैं जिसके लवा बाजार में भी मुलतानी मिटी असानी से मिल जाती है तुचा के लिए है फाइदे मन चहरे पर होने वाले मुहासों को दूर करने के लिए मिटी का लेप या मड़ थेरपी कारगर सिद होती है इसके लिए खेद की मिटी या बाजार से मिलने वाली मुलतानी मिटी का फेस्ट बनाकर चहरे पर लगाया जा सकता है इसके प्रयोग से चेहरे के दाग दब्बे भी दूर होते हैं और चेहरे की चमक भी बढ़ती है इसके लवा मड़ थरपी से रूखी तुचा मुलाइम बनती है और उमर से पहले दिखाई देने वाले बुढ़ापे के लक्षन भी दूर होते है शरीर के तापमान और जलन को करे दूर शरीर में सेक या हीट निकलने पर भी मड़ थरपी का इस्तेमाल किया जा सकता है इसके प्रयोग से हाथों पैरों में जलन होने पर अराम दिलता है क्योंकि मिट्टी में तापमान को सोखने वाले गुन पाए जाते हैं सरदर्दवा तनाव को करे दूर सर के दर्द को दूर करने में भी मड़ थरपी का प्रयोग करने से फाइदा होता है इसके प्रयोग से सर की गर्मी दूर होती है मिट्टी के लेप का प्रयोग माथे पर किया जाता है और जुरूरत पढ़ने पर इसे पूरे सर पर भी लेप की तरह लगाया जा सकता है इस लेप को लगाने से तनाब भी कम होता है और श्रीर में नई उरजा का संचार होता है इसके लवा बुखार होने पर भी इस मड़ पैक को पेट और माथे पर लगाने से आराम मिलता है उल्टी और दस्त में दे आराम दस्त लगने पर और उल्टी होने पर मड़ पैक के इस्तेमाल करने से लाव होता है दस्त लगने पर पेट के उपर मिट्टी का पेस्ट बना कर लगाने से फाइदा होता है वहीं उल्टी आने पर इसी पेस्ट को शाती पर लगाने से आरा मिलता है इन दोनों तरीकों से दोनों समस्याओं में लाव होता है पाचन तंतर में करे सुधार मड थेरपी या मिट्टी का लेप पेट की समस्याओं में भी फायदे मन्द है पाचन तंतर में सुधार लाने के लिए पेट के निचले भाग पर मिट्टी का लेप लगाने से लाव होता है इसे आंतों की गर्मी भी दूर होती है और साथ ही गैस वा पेट दर्द में भी आरा मिलता है अधिक लाब के लिए इस लेप को 20-30 मिनट तक लगा कर रखें कब्ज को करे दूर कब्ज की समस्या से राहत पाने के लिए भी मिट्टी के लेप का प्रयोग किया जा सकता है इसके लिए पेट के निचले हिस्से में मिट्टी का लेप लगाने से कब्ज की समस्या में फाइदा होता है घाव ठीक करने में है लाबकारी मिटी में पाए जाने वाले एंटी इंफ्लेमेंटरी गुन घावों को जल्दी भरने में मदद करते हैं इसलिए घाव पर मिटी का लेप लगाने से घाव जल्दी ठीक होते हैं और घाव के निशान भी मिट जाते हैं सुदो तो यह थी मिट्टी के लेपियानी मड थेरपी से जुड़ी जानकारी ऐसी जानकारी लेकर फिर हाजिर होंगे जुड़े रही है डी फाइव चैनल हिंदी के साथ